दोस्तों कि आप जानते हैं कि अकाटस्की का एक खतरनाग मेंबर आज भी कहीं चिंदा है। मैं बात कर रहा हूँ हीडान के बारे में। दोस्तों एडान और लॉर्ड जासीन का ये पार्ड नारूटो में बहुत ही जादा मिस्टीरियस है। हमें नारूटो में लगबग हर चीज़ का एक्स्प्लेनिशन दिया गया है। पर हमें कभी भी इडान और लॉर्ड जासीन के बारे में जादा नहीं बतायागा। इसके लाबा आपके मन में ये भी कोशन आता होगा कि इडान के पास इंमोटलिटी की पावर कैसे आई। क्या ये लॉर्ड जासीन कौन है। इंमोटलिटी की पावर देते हैं। इसका मतलब वो लॉर्ड जासीन को मानते हैं। उन्हें जासीनियस्ट कहते हैं। और हीडान ने बाकी लोगों से ये पावर चुपाने के लिए लौड जासीन सब्स बनाया था दोस्तो हमें नरुटो सीरिज में केवल हीडान ही दिखाया जाता है जो लौड जासीन को मानता है तो ऐसी possibility सच में हो सकती है कि हीडान नहीं लौर्ड जासीन सब बनाया हो दोस्तो इसके लाबा हमें बुरूटो सीरिज में एक और बिलन दिखाया जाता है जिसका नाम रियूकी होता है वो भी अमर होने के लिए लौर्ड जासीन को छोटी बच्चियों की बली देता है पर दोस्तो इसका रिती दिवाज हीडान से बहुत ही अलग होता है रियूकी को अमर होने के लिए बहुत सारी लड़कियों की बली देनी होती है इसके साथ हमें ये भी दिखाया जाता है कि रियुकी हिडान का ही कोई स्टूडेंट होता है दूस्तो इससे हमें ये पता चलता है कि हिडान नहीं रियुकी को लौड जासीन के बारे में बताया होगा जिससे वो भी लौड जासीन को मानने लगता है दूस्तो यही थी वीडियो आपको क्या लगता है प्लीज हमें कॉमेंट में जरूर बताएं और ऐसे ही एनिमे कॉंटेंट देखने के लिए हमारे चैनल थिंक एनिमे को सब्सक्राइब जरूर करें